कि आज में आपको सीदे ले चलता हूँ हमारे गाउं के जंगल में जहां पहें इस मौसम में सबसे ज्यादा कि प्राइक्ता में केर का पेड पहुती सुन्दर और देखो इसमें केर के पेड पर फूल आ चुके हैं अब इसमें देखो छोटे-छोटे केर भी लगने लग चु यह राजस्तान के एक अच्छी सब्जी है जो की बहुती सुद्ध और पौश्टिक्ता से बरपूर होती है देखिए देखिए लोगो कितना कितने अच्छे-च्छे पेड है केर के इसको राजस्तानी लोग बहुती मजे से चाव से खाते हैं अब दो तीन दिनों में इस के केर के लगने लग चुक देखिए यह केर है देखिए तोड़के दिखाता हूं आपको इसको साधानी पूरो क्षे तोड़ना चाहिए क्योंकि इसके बहुत सारे कांथे होते हैं देखिए लोगों यह हमारा गाउं का जंगल है कितना सुन्दर लग रहा है केर के फुलू से सजावा देखिए यह देखिए बहुत अच्छा कितना सुशिल देखिए अभी दो तीन दुनों में यह केर के फुल और इन पर केर लग जाएंगे तो गाउं के लोग आना सुरू हो जाएंगी फिर बेड़े चाव से इसको खाएंगे देखिए यह हमारे गाउं का जंगल है देखिए देखिए कितने सुन्दर नजा रहा है इसके बाद खेतु में सांगरी जानते आप सांगरी जो खेजडी पे लगती है वो भी शुरू हो जाएगी और उसकी सांगरी और केर की सबजी जब खाते हैं तो बड़ा मज़ा आता है फोरें लोग इसे चक्कर इतना स्वाद लेते हैं कि पूछो मत देखिए देखिए कितना सुंदर नजारा मिल रहा है आपको चिडियों की चैचाहाट के साथ सुबह का मोसम नो बज़े का मोसम है ये फिर भी देखो दूप है लेकिन कितना सुंदर लग रहा है नजारा देखिए प्राइब लेकिन जारा देखिए अपकुल अपकी साराख अपकी साथ